चलो ट्रेडिंग सीखते हैं। एक बार फिर से आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और कल ना एक भी वीडियो मेरे दोनों चैनल पे नहीं आई, इसके लिए सॉरी। और आज से हो सकेगा तो मैं कंटिन्यू वीडियो डालती जाऊंगी दोनों चैनल पे, ठीक है। और अब हम बात करते हैं Nifty फिफ्टी की आज, कि Nifty फिफ्टी में ये जो हमारी सिंपल सी strategy है कैसा वर्क कर रही है, और जो दूसरी strategy है जो मैं उस चैनल पर डालने वाली हूँ, चलो ट्रेडिंग सीखते हैं, उसमें मैं डालूंगी। जैसे ही Nifty का अभी मंथली चेक कर रहे हैं, उसमें भी कल अगर मैंने वीडियो डाला होता ना तो Nifty का कंप्लीट हो गया होता, bank nifty का सिर्फ रह जाता। तो जैसे ही हम वहाँ पे चेक कर लेंगे Nifty bank nifty का जो मंथली हम चेक कर रहे हैं कि कितना इसका जो रिजल्ट है, कितना परसेंटेज profit में है, कितना परसेंटेज loss में है, तो वो चेक करने के बाद वहाँ पे सेकेंड strategy पे हम वर्क करेंगे कि वहाँ पे सेकेंड strategy कैसा वर्क करती है, तो उसके लिए हमें क्या क्या चीज़ ध्यान रखना चाहिए, तो वो आपको दूसरे चैनल पे मिलेगी, लेकिन अभी थोड़ा टाइम लगेगा, एक दो दिन तीन दिन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम जो Simple Strategy जो पहले से यूज़ करते हुए चले आ रहे हैं वन मंथ से, उसको हम अभी कंटिन्यू कर रहे हैं, क्योंकि कुछ लोग ने कमेंट किया था कि मैडम इसे आप कंटिन्यू कीजिए, ठीक है। कुछ लोगों का कहना था कि इसे कंटिन्यू नहीं कीजिए, सेकंड strategy बताइए, इसके लिए मैंने फिर इस चैनल पे ये वीडियो डालना स्टार्ट किया है, ठीक है। और कुछ लोगों के ना कमेंट आते हैं कि अपना पीएनएल दिखाओ, पीएनएल दिखाओ। जब मैंने बता दिया कि यहाँ पे हम पेपर ट्रेडिंग कर रहे हैं, अभी हम सीख रहे हैं, अभी वन मंथ तो हुआ है हमें सीखते हुए, तो वन मंथ में सीख के कौन एक्चुअल मनी से ट्रेडिंग करेगा, ये तो सोचिए ना। एक भी अभी strategy में परफेक्ट नहीं हुए हैं और एक्चुअल मनी से लगा के हम ट्रेडिंग करना स्टार्ट कर देंगे तो क्या होगा, पैसे अपने डूबेंगे, ठीक है। तो पहले हमें दो चार strategy पे वर्क करना है, फिर एक्चुअल मनी से ट्रेडिंग करना है। और जिनको ना profit loss देखना है, सिर्फ profit एंड loss की वीडियो देखनी है, तो यूट्यूब पे बहुत सारे चैनल जहाँ पे पीएनएल दिखाते हैं, उसके बाद अपना कोर्स बेचते हैं, तो आप वहाँ पे जाके ज्वाइन हो जाइए, उनका पीएनएल देखिए, फिर उनका जो कोर्स है वो बाई कीजिए, ठीक है। तो आप वहाँ पर जा सकते हैं। हमारे चैनल पर सिर्फ जो हम strategy पे वर्क करते हैं उसी को हम सीख रहे हैं कि डेली मार्केट में ये सिंपल सी strategy कैसा वर्क करे, ठीक है। अभी हम सीख रहे हैं, यहाँ पे हम पीएनएल अभी नहीं दिखा रहे, ठीक है। जो भी ट्रेडिंग करते हैं पेपर ट्रेडिंग करते हैं, और आज की डेट में मैंने कोई भी पेपर ट्रेडिंग भी नहीं किया है, क्योंकि मेरे पास आज कुछ काम आ गया था तो टाइम ही नहीं था पेपर ट्रेडिंग करने के लिए, तो मैंने शॉर्ट वीडियो भी चैनल पे नहीं डाला था, आपने देखा होगा स्टार्टिंग में एक या दो वीडियो डाली थी जैसी मार्केट खुली थी, उसके बाद मैंने कोई भी वीडियो वहाँ पे नहीं डाली थी। तो यहाँ पे चलिए देख लेते हैं कि Nifty में Nifty फिफ्टी का आज एक्सपायरी था, थर्सडे था, तो यहाँ पे चेक कर लेते हैं कि strategy ने आज कैसा वर्क किया, ठीक है। अगर Nifty के चार्ट को देखेंगे हम तो यहाँ पे जो प्रीवियस डे का चार्ट अगर देखेंगे हम Nifty का, सबसे पहले हम प्रीवियस डे का देख लेते हैं कि प्रीवियस डे कैसा Nifty ने काम किया था। यहाँ पे देखेंगे प्रीवियस डे में हमने यहाँ पे मार्किंग कर दिया, डे हाई ग्रीन से मार्क किया है, येलो से डे क्लोजिंग और रेड से डे लो मार्क किया है, ठीक है। अब आप देखोगे Nifty में तो Nifty कल ट्रेंडिंग था, ठीक है, धीरे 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 कर कर ऊपर ही गया। आप देखोगे ना तो Nifty ने ये वाला लो बनाया था सबसे पहले नौ बजकर पंद्रह मिनट की कैंडल में, जो लो बनाया था नेक्स्ट जो लो है उसके नीचे नहीं गया, ठीक है। उसके बाद इस लो ने प्रीवियस लो को ब्रेक नहीं किया और धीरे धीरे करके आप देखोगे Nifty ऊपर गया और ऊपर जाने के बाद यहाँ पे देखोगे एक बजकर पंद्रह मिनट से लेके लास्ट तक यहाँ पे एक रेंज में Nifty घूमा है। ज़्यादातर अगर देखेंगे ये किस रेंज में घूमा है तो नीचे के साइड में देख लेते हैं बीस हज़ार पचपन से लेकर ऊपर के साइड में देखेंगे बीस हज़ार अंठानवे, मतलब ये पैंतालीस, चालीस पैंतालीस पॉइंट में ही Nifty पूरा टाइम उसने कितने बजे से लेके एक बज के एक बजे के आसपास, मतलब एक पंद्रह से लेके पूरा मार्केट बंद होने तक मार्केट एक ही रेंज में घूमता रहा, ठीक है। अब आज की डेट में देखते हैं आज की डेट में Nifty ने कैसा काम किया और ये हमारी जो strategy है कैसा वर्क की है, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे Nifty गैप अप ओपनिंग हुआ था, ठीक है। वहाँ पे शॉर्ट वीडियो में मैंने बताया था कि गैप अप ओपनिंग हुआ है, बट हमारे strategy के हिसाब से कोई Trade नहीं बनता तो हम वेट करेंगे, ठीक है। और उसके बाद धीरे धीरे Nifty ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद यहाँ पे उसमें डाउनफॉल आया, ठीक है। डाउनफॉल आने के बाद इस वाली कैंडल को देखेंगे, इस वाली कैंडल को थोड़ा हम बड़ा करते हैं चार्ट को। इस वाली कैंडल को देखेंगे दस बजकर पंद्रह मिनट की कैंडल है जो कि प्रीवियस डे हाई के नीचे क्लोजिंग दी है, ठीक है। अब इस कैंडल का साइज देखेंगे तो बीस हज़ार एक सौ चौबीस के आसपास हाई है, इसका लो देखेंगे बीस हज़ार अठहत्तर है, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे ये कैंडल काफ़ी बड़ी बनी है, तो ये strategy के हिसाब से हमारा यहाँ पे कोई भी Trade नहीं बनता, ठीक है। उसके बाद देखेंगे यहाँ पे Nifty धीरे धीरे ऊपर ही गया है और यहाँ पे अगर आप ध्यान दोगे ना, Nifty पूरा टाइम देखेंगे जो कल एक सवा घंटा, मतलब एक बजे से लेके सवा एक बजे से लेके साढ़े तीन बजे तक जिस रेंज में घूम रहा था यहाँ पे Nifty आप देखोगे उसी रेंज में। अब यहाँ पे देखो डे क्लोजिंग और कल का जो हाई है उसी के बीच में देखेंगे ज़्यादातर Nifty कल घूमा है सवा एक बजे से लेके साढ़े तीन बजे तक, ठीक है। और आज भी Nifty ने वही सेम चीज़ किया है कि यहाँ पे ये बड़ी कैंडल बनने के बाद धीरे धीरे देखेंगे सवा दस के बाद Nifty आप देखोगे इसी रेंज में पचास साठ पॉइंट में ही Nifty घूम रहा था, ठीक है। पूरा टाइम घूम के और उसी जगह पे जाके क्लोज हो गई मार्केट, ठीक है। फिर भी देखते हैं कि यहाँ पे strategy के हिसाब से कितने Trade मिले हैं, target अचीव हुए हैं या नहीं हुए हैं, ठीक है। पहले भी मैंने बताया है जब भी ऐसा कुछ रेंज बने तो वहाँ पे हमें Trade लेने से बचना चाहिए, ठीक है। अगर आज एक्सपायरी वाले दिन ऐसी ही एक रेंज बनती बन रहा था बहुत टाइम से, तो यहाँ पे क्या हुआ होगा, प्रीमियम के रेट घटे होंगे, ठीक है। और यहाँ पे वन एस टू टू के target मिलने थोड़े से डिफ़िकल्ट हो गए होंगे कि यहाँ पे वन एस टू टू का target मिलना थोड़ा आसान नहीं था कि जब एक मार्केट जब एक ही रेंज में, अब यहाँ पे पचास पॉइंट से पचास पॉइंट में मार्केट घूम रही है, ठीक है। अगर हमने पंद्रह बीस पॉइंट पे एस एल लगाया Nifty में, ठीक है, चालीस पॉइंट का target पकड़ा तो वहाँ पे target मिलना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा क्योंकि मार्केट चालीस से पचास पॉइंट में घूम रही है, ठीक है। यहाँ पे छोटी कैंडल जैसे दस पॉइंट की कैंडल बन गई तो वहाँ पे आपको बीस पॉइंट का target आराम से मिल सकता है, ठीक है, जब एक रेंज बन रहा है यहाँ पे। और Nifty में सारा टाइम सारा दिन देखेंगे तो एक रेंज ही बना है, ठीक है। तो ऐसे रेंज में आप Trade लेना, Trade मत लीजिए, खासकर एक्सपायरी वाले दिन, ठीक है। फिर भी हम चलिए देख लेते हैं strategy के हिसाब से हमारा कोई Trade बना है या नहीं बना है, वो हम चेक कर लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे तो इस वाली कैंडल में हमारा कोई Trade नहीं बना, ठीक है। उसके बाद धीरे धीरे Nifty गया ऊपर और Nifty ऊपर जाने के बाद जो प्रीवियस डे हाई था उसी को रिटेस्ट करके वापस इसने बेरिश कैंडल बनाई और नीचे साइड में ही क्लोजिंग दी, ठीक है। अब इस कैंडल का साइज देखेंगे तो इस कैंडल का हाई कितना है देखेंगे तो बीस हज़ार सौ के आसपास इसका हाई है और इसका लो कितना है देखेंगे बीस हज़ार चौरासी के आसपास, ठीक है। यहाँ पे कितने पॉइंट की कैंडल बनी, सोलह पॉइंट की, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा target कितना निकल के आएगा, थर्टी टू पॉइंट का, ठीक है। तो थर्टी टू पॉइंट का अगर target निकलेगा और Nifty ने लो कितना मारा आप देखोगे यहाँ पे, तो कितने का लो मारा, बीस हज़ार चौंसठ का, ठीक है। अगर हमने एंट्री यहाँ पे लिया बीस हज़ार चौरासी पे और यहाँ पे Nifty लो मारा बीस हज़ार चौंसठ का, मतलब कितना बीस पॉइंट मिला, यहाँ पे डबल target नहीं मिला, ठीक है। जबकि ये कैंडल कितनी थी, छोटी सी कैंडल थी, बहुत बड़ी कैंडल नहीं थी, ठीक है। तो ऐसे रेंज में मेरे हिसाब से Trade लेने से बचना चाहिए, आपको ट्रेडिंग करनी नहीं चाहिए, ठीक है। यहाँ पे आप जितने भी Trade लोगे ज़्यादातर ना आपको ऐसे हिट हुई हिट ही होने वाले हैं, क्योंकि मार्केट एक रेंज में फंस गई थी, ठीक है। अब यहाँ पे कॉल साइड में भी देखोगे तो यहाँ पे भी देखेंगे तो यहाँ पे कॉल साइड में एक Trade बना था, लेकिन इस कैंडल का साइज देखेंगे, इस ग्रीन वाली कैंडल का यहाँ पे देखेंगे 11 बजे की कैंडल को, ठीक है। अब 11 बजे की कैंडल को देखेंगे तो यहाँ पे इसका लो कितना है कैंडल का, बीस हज़ार इक्यासी के आसपास है और इसका हाई कितना है, बीस हज़ार एक सौ चार के आसपास है, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे इस कैंडल को कितने पॉइंट की बनी है, चौबीस से पच्चीस पॉइंट की कैंडल बनी है, ठीक है। जैसे ही नेक्स्ट कैंडल ने इसको ब्रेक किया, Trade ले लिया और यहाँ पे देखो target नहीं मिला, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे दो एसएल हिट हो गए। तीसरा Trade देखेंगे यहाँ पे इस वाली कैंडल को, ये तो बड़ी कैंडल बनी है, इसको छोड़ देते हैं ये, क्योंकि ये बहुत बड़ी कैंडल है और हमारे Trade के हिसाब से चलिए साइज भी देख लेते हैं कैंडल का क्या साइज है। बीस हज़ार अंठानवे के आसपास इसका हाई है और इस कैंडल का लो बीस हज़ार सत्तर है, यानी अट्ठाईस से तीस पॉइंट की कैंडल है। तो यहाँ पे हम Trade नहीं लेंगे, ठीक है। उसके बाद धीरे धीरे Nifty को देखेंगे, ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद फिर इस वाली कैंडल ने फिर बेरिश कैंडल बनाई, बारह बजकर पंद्रह मिनट की कैंडल है, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे इस कैंडल का साइज कितना है, बीस हज़ार एक सौ तीन के आसपास है और इसका लो है बीस हज़ार तिरासी, यानी बीस पॉइंट की कैंडल बनी, ठीक है। अब बीस पॉइंट की कैंडल पे अगर आप एंट्री लेते हैं तो target भी हमारा चालीस पॉइंट का निकल के आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बीस हज़ार तिरासी पे एंट्री करते हैं तो यहाँ पे हमारा बीस हज़ार तिरालीस का target निकल के आएगा। धीरे धीरे Nifty देखेंगे कहाँ तक गया है, बीस हज़ार पचास तक गया है, ठीक है। सात पॉइंट से यहाँ पे target रह गया, ठीक है। यहाँ पे फिर उसके बाद देखेंगे Nifty धीरे धीरे करके यहाँ पे इस कैंडल ने ऊपर क्लोजिंग दी, कहाँ पे, प्रीवियस डे जो क्लोज था उसके ऊपर जाकर यहाँ पे क्लोजिंग दी, ठीक है। तो अब इस कैंडल का साइज देखेंगे तो यहाँ पे देखेंगे बीस हज़ार साठ के आसपास इसका लो है, इसका हाई है बीस हज़ार बयासी, यानी कि ट्वेंटी टू पॉइंट की कैंडल है। बट यहाँ पे देखेंगे फोर्टी फोर का हमें target नहीं मिला, ठीक है। तो Nifty में आप देखोगे ना कहीं कहीं पे Trade मिला है, मतलब बहुत सारे Trade मिले हैं रेंज में देखेंगे तो हमें छः सात Trade मिलेंगे अगर आप देखोगे काउंट करोगे तो। बट वहाँ पे Trade देखेंगे एक ही दो सक्सेस हुआ है, बाकी में कहीं भी target अचीव नहीं हुआ। जैसे कि आप अगर देखोगे इस वाले Trade को, जैसे एक बजकर पच्चीस मिनट की कैंडल को देखोगे बेरिश कैंडल बनी है, प्लस प्रीवियस डे जो हाई है उसके नीचे क्लोजिंग दी है, ठीक है। जैसे नेक्स्ट कैंडल इसको ब्रेक किया, एंट्री दिया और यहाँ पे हमें target अच्छा मिल गया, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे, ठीक है, एक target यहाँ पे अचीव हो गया। उसके बाद आप देखोगे कहीं भी हमारा target अचीव नहीं हुआ, उल्टा तीन चार अगर आप एंट्री लोगे तो तीन चार यहाँ पे ऐसे हिट होने वाले हैं, ठीक है। तो जब भी, भी कभी भी Nifty या bank nifty में रेंज बने ना तो वहाँ पे आप Trade मत लीजिए जब तक वो रेंज का ब्रेकआउट। अभी यहाँ पे ब्रेकआउट कब होता, जब यहाँ पे इस वाला जो हाई है, ठीक है, बीस हज़ार एक सौ पंद्रह के ऊपर निकलता है, जैसे यहाँ पे देखो बीस हज़ार एक सौ पंद्रह से एक सौ बीस के ऊपर कैंडल निकलती तो वहाँ पे ब्रेकआउट ऊपर के साइड में माना जाता है, ठीक है। नीचे के साइड में कम से कम जो कल वाली रेंज थी और आज वाली रेंज, क्योंकि कल जिस रेंज में फंसी थी Nifty उसी रेंज में आज भी Nifty घूमा है काफ़ी टाइम तक, ठीक है। तो यहाँ पे अगर इस लेवल को ब्रेक करता कम से कम इस वाले लेवल को, ये वाला, ये जो यहाँ पे कल Nifty देखेंगे ना बारह बजकर पैंतालीस मिनट के आसपास, यहाँ पे ये जो लो मारा था इस लो को ब्रेक करता नीचे के साइड में, तो मूवमेंट एक अच्छे को देखने को मिलती है, ठीक है। तो I hope ये वीडियो आपको थोड़ी सी समझ में आई होगी और आपको पता चला होगा कि जब भी रेंज बने तो वहाँ पे Trade नहीं लेना चाहिए, खासकर एक्सपायरी वाले दिन और वेनसडे के दिन, ठीक है। Nifty वाले, Nifty का जो मैं बता रही हूँ, ठीक है, मतलब एक दिन एक्सपायरी वाला दिन पकड़ते हैं और उसके एक दिन पहले यानी वेनसडे को जब भी ऐसा रेंज बने ना आप Trade मत लीजिए जब तक। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।